हेलो स्टूडेंट्स, स्टूडेंट हम लोग एनडीए के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, जैसे आप स्क्रीन पर देख रहे हो। CHAPTER होगा आपका एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव, और ये CHAPTER जो है एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव से हर साल चार क्वेश्चन पाँच क्वेश्चन क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। तो अभी हम लोग डिस्कस करेंगे आपका साल 2020 का, 2021 का और 2022 का। ओके, तो स्टार्ट करते हैं बच्चों। अब जैसे देखिए ये बच्चों आपका क्वेश्चन दिया हुआ है, ठीक है, तो हम कुछ डायरेक्ट आपका शॉर्टकट मेथड से भी इसको सॉल्व करने का तरीका बताएंगे, ठीक, और कुछ कॉन्सेप्ट भी बता देंगे यहाँ पर आपका ओवरव्यू। तो चलिए हम लोग करते हैं। तो ये क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि क्वेश्चन में बोल रहा है क्या कि एक्स वाई इक्वल टू ये दिया हुआ है 4225, और यहाँ पर एक्स और वाई के बारे में इंफॉर्मेशन दिया हुआ है कि एक्स और वाई क्या है, ये नेचुरल नंबर है। तो then what is the minimum value, हमें क्या निकालना है, मिनिमम वैल्यू किसका, एक्स प्लस वाई का, मतलब एक्स प्लस वाई का हमें मिनिमम वैल्यू निकालना है। अब ये एक्स प्लस वाई का हमें मिनिमम वैल्यू निकालना है, तो यहाँ से क्लियर पता चल रहा है कि ये एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव का मैक्सिमा और मिनिमा से क्वेश्चन है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे इसमें कि एक्स वाई की वैल्यू जो दी हुई है, तो यहाँ से हम वाई का वैल्यू एक्स के टर्म में निकालेंगे और इसको जो है हम किसी एक वेरिएबल में कर लेंगे, या तो एक्स या तो वाई, ठीक है। तो यहाँ से हमने क्या कर लिया कि वाई बराबर निकाल लिया, तो कितना हो गया 4225 अपॉन एक्स, और आपका ये एक्स प्लस वाई एक तरह का सम है, तो ये एस मतलब सम हमारा क्या है, एक्स प्लस वाई है। तो यहाँ पर हम ये एक्स और वाई का वैल्यू हमने यहाँ पर आपका रख लिया। अब देखो ये जो हमारा सम है वो किसका फंक्शन हो गया, अब एक्स का फंक्शन हो गया, ठीक है। अब इसकी मिनिमम वैल्यू एक्स पर डिपेंड कर रहा है, एक्स अगर मिनिमम होगा तो ये मिनिमम आएगा, ठीक है, ऐसे। तो चलिए हम करते हैं यहाँ पर। तो मैक्सिमा मिनिमा के लिए क्या करेंगे, इसको हम डिफ्रेंशिएट करते हैं। क्या करते हैं, इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे। तो किसके रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे, तो ये हमारा एक्स के टर्म में है, तो एक्स के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करें। तो देखो एफ डैश एक्स क्या हो जाएगा, एक्स का डिफ्रेंशिएशन वन और इसका कितना हो जाएगा, ये तो कांस्टेंट है, वन अपॉन एक्स का डिफ्रेंशिएशन होता है minus one upon x square, multiply, तो ये कितना हो जाएगा आपका ये। अब आप जानते हो कि मैक्सिमा मिनिमा के लिए क्या करते हैं, मैक्सिमा मिनिमा के लिए जो डेरिवेटिव है उसको जीरो के बराबर कर देते हैं। तो फॉर मैक्सिमा मिनिमा तो ये डिफ्रेंशिएशन हमारा जीरो के बराबर हो जाएगा और ये हो गया हमारा जीरो। तो यहाँ से एक्स स्क्वायर इक्वल टू कितना हो गया 4225। तो एक्स बराबर कितना आ जाएगा, प्लस माइनस ये अंडर रूट में चला जाएगा।
मतलब क्या किसी का ये परफेक्ट स्क्वायर रूट है। अब देखो 50 का करोगे तो two hundred two thousand twenty five मतलब ट्वेंटी फाइव हंड्रेड फिफ्टी का होता है, 60 का होता है ये, और 70 का होता है और ये, इसका मतलब इन दोनों के बीच में ये वैल्यू है। इसका मतलब 60 और 65 के बीच, 60 और 70 के बीच में होगा। यहाँ पर देखो 25 है, इसका मतलब ये 65 होगा, एग्जाम 65 होगा, करके देखो आ जाएगा, ये प्लस माइनस आएगा 65। अब ये दोनों वैल्यू होगा कि एक ही वैल्यू होगा, तो इन्फॉर्मेशन क्या दिया है कि x आपका क्या है, नेचुरल नंबर। तो x जब नेचुरल नंबर है इसका मतलब कि 65 होगा, निगेटिव वाला हमारा वैल्यू नहीं होगा। क्यों नहीं होगा कि x belong कर रहा है नेचुरल नंबर को। ओके, अब आगे यहाँ पर एक ही हमें क्रिटिकल पॉइंट मिला, इसको क्रिटिकल पॉइंट बोलो, टर्निंग पॉइंट बोलो, एक्सट्रीम वैल्यूज बोलो या मैक्सिमा मिनिमा बोलो। तो जब एक ही वैल्यू मिला इसका मतलब x equal to sixty five हमारा मिनिमा होगा। क्या होगा जी, मिनिमा होगा। अब दूसरा पॉइंट हमें कोई चेक करने के लिए ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ पर एक ही क्रिटिकल पॉइंट मिला, या टर्निंग पॉइंट बोलो या एक्सट्रीम वैल्यू बोलो, ठीक है। तब हमें इसमें डबल डिफ्रेंशिएट करके चेक करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप डबल डिफ्रेंशिएट करके इसको चेक करोगे तो इस पॉइंट पर x equal to sixty five पर आपका क्या मिलेगा, मिनिमा मिलेगा, ठीक है ना। तो करने की ज़रूरत नहीं है, कर सकते हो तो कर भी लो। तो डायरेक्ट हम लोग कर लेंगे यहाँ पर। तो ये हम यहाँ पर x equal to sixty five पर क्या आएगा, इसका मिनिमा आएगा। अब डायरेक्ट हम निकाल लेते हैं वैल्यू। अब एफ ऑफ एक्स आपका क्या दिया हुआ है जी, तो हमने x plus of four two two five upon x, तो ये हो जाएगा सिक्सटी फाइव पर, तो ये हो जाएगा sixty five, four two two five upon आपका सिक्सटी फाइव। अब ये कट गया यहाँ पर, तो ये हो जाएगा sixty five plus sixty five, कितना हो जाएगा वन थर्टी फाइव। इसका आंसर होगा सॉरी वन थर्टी, इसका आंसर होगा ए। अब बोलो कि सर ये क्या है, x equal to sixty five पर ये मिनिमम मिल रहा है, हाँ डबल, इसका डबल डिफ्रेंशिएट करो, चलिए बता दे रहे हैं। देखो यहाँ पर इसको हम डबल डिफ्रेंशिएट करेंगे, अगर डबल डिफ्रेंशिएट करोगे तो कितना आ जाएगा, ये हो जाएगा जीरो और ये कांस्टेंट है वन अपॉन एक्स स्क्वायर का होता है, कितना हो जाएगा ये माइनस में, और ये हो जाएगा ये, ये तो कांस्टेंट हो गया आपका, और ये हो टू अपॉन एक्स क्यूब हो गया। अब x equal to sixty five इसमें रखोगे तो क्या आएगा, ये पॉजिटिव ही आएगा, मतलब जीरो से बड़ा, तो जीरो से बड़ा मतलब क्या, मिनिमा, इस यहाँ से मिनिमा चेक करने की जरूरत ही नहीं है। अगर एक पॉइंट मिल रहा है तो अब चेक करने की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट रखो वैल्यू आ जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। अब अब यहाँ पर देखिए ये क्वेश्चन में क्या बोल रहा है आपका, ये देख रही है कि एक आपका एक फंक्शन दिया हुआ है और ये फंक्शन सॉरी ये फंक्शन दिया हुआ है और इसका डेरिवेटिव, इस फंक्शन का डेरिवेटिव मतलब derivative of function vanishes at x equal to two, x equal to two पर इस फंक्शन का डेरिवेटिव वैनिश हो रहा है, ठीक है ना। तो हमें क्या निकालना है, इसका वैल्यू निकालना है। फिर से क्वेश्चन समझ लीजिए, डेरिवेटिव ऑफ the function, कौन सा फंक्शन है ये, Vanishes at x equal to two पर, एक्स इक्वल टू टू पर इस फंक्शन का डेरिवेटिव क्या हो रहा है, वैनिश हो रहा है, तो ये वैल्यू निकालना है। तो पहले क्या करेंगे, इसका डेरिवेटिव निकालेंगे। क्या करेंगे, इसका हमें डेरिवेटिव निकालना है। तो चलो यहाँ से निकाल लेते हैं डेरिवेटिव एफ डैश एक्स किसके रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे, एक्स के रिस्पेक्ट में। एम आपका कांस्टेंट है, बाहर हो जाएगा। वन अपॉन एक्स स्क्वायर कितना होता है, minus one upon x square हो गया। उसके बाद two n, two n constant है, एक्स का हो गया वन और वन का हो गया जीरो, तो हमारा एफ डैश एक्स कितना आ जाएगा, minus m upon x square plus two n. According to question क्या बोल रहा है कि एक्स इक्वल टू टू पर ये वैनिश हो रहा है। तो यहाँ पर देख लीजिए अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, इसका मतलब कि एफ डैश टू पर ये क्या हो रहा है, जीरो, ठीक है ना। तो ये रखो, ये कितना हो जाएगा माइनस एम, ये टू का स्क्वायर अब plus two n equal to zero, तो ये हो जाएगा माइनस एम, ये four plus two n equal to zero. आगे कितना आ गया, ये माइनस एम अब plus eight n equal to zero. तो यहाँ से तो एक ही इक्वेशन आया, ये तो आया नहीं, यहाँ पर तो प्लस है, यहाँ पर ये माइनस है। इसके अलावा और इक्वेशन है नहीं कि इसको हम सॉल्व कर सकते हैं। इसका मतलब इसकी वैल्यू हम नहीं निकाल सकते हैं, क्यों, क्योंकि डेटा सफिशिएंट नहीं है। तो इसका आंसर हो गया डी। ओके, अब देखिए ये नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये आपका 2022 का ही क्वेश्चन है। चलिए क्वेश्चन में क्या बोल रहा है कि एक फंक्शन दिया हुआ है, ये फंक्शन, और ये फंक्शन पता करना है कि किस इंटरवल में, किस इंटरवल में डिक्रीजिंग होगा। ये भी मैक्सिमम मिनिमम क्वेश्चन है, ठीक है। इसका मतलब इसको क्या करेंगे, डिफ्रेंशिएट कर लेते हैं। पहले हम इसको क्या करें, डिफ्रेंशिएट करें, तो कितना हो जाएगा three x square upon three minus seven into two x upon two अब प्लस सिक्स एक्स। तो ये कैंसिल हो गया, ये भी कैंसिल हो गया, तो आपका कितना हो गया x square minus seven x plus six. Maximum minima के लिए क्या करते हैं जी, तो वो होता है जीरो के बराबर होता है। कंडीशन फॉर मैक्सिमम मिनिमा, तो f dash x equal to zero, derivative zero के बराबर करते हैं। X square minus seven x plus six equal to zero हुआ। तो यहाँ से हमने डायरेक्ट कर देती है, इसको फैक्टर करोगे तो कितना आ जाएगा एक्स माइनस सिक्स और हो जाएगा x minus one equal to zero. तो यहाँ से एक्स की वैल्यू कितना आ गया वन और सिक्स। अब क्या करेंगे, डबल डिफ्रेंशिएशन नहीं करना है, साइन रूल से ही चेक कर लेंगे। ये आपका साइन रूल, ये आपका वन हो गया, ये आपका सिक्स हो गया, ये आपका माइनस इन्फिनिटी और ये आपका प्लस इन्फिनिटी। किसी भी एक इंटरवल में हम अब चेक कर लेते हैं, तो किसी भी एक इंटरवल में आप ले लो कहीं भी, जैसे माइनस इन्फिनिटी से वन ये ले लिए, जीरो इसी में आएगा, एक्स इक्वल टू जीरो तो इसी में आएगा। चलो अब एफ डैश एक्स हमारा जीरो करते हैं तो जीरो जीरो, तो ये क्या आ जाएगा सिक्स, मतलब ये हमारा वैल्यू पॉजिटिव आया।
अब देखो x बराबर वन वन टाइम से, अगर ये इवन टाइम्स होता तो यहाँ पर प्लस तो यहाँ पर प्लस होता, ये ऑड टाइम से x बराबर वन तो ये प्लस है तो ये माइनस और ये आपका हो गया प्लस, ठीक है। इसका मतलब निगेटिव, हमारा एफ डैश एस किस इंटरवल में निगेटिव हो रहा है, वन से लेके सिक्स तक, मतलब कि डिक्रीजिंग करेगा। अगर डेरिवेटिव हमारा जीरो से छोटा होता है तो क्या करता है, फंक्शन डिक्रीज करता है। तो किस इंटरवल में कर रहा है जी, तो इस इंटरवल में कर रहा है। देखो इस इंटरवल वन से सिक्स में, इसका मतलब इसका आंसर कितना होगा, वन से सिक्स। ये एफ डैश एक्स हमारा वन से लेके सिक्स में अगर ब्लो करेगा तो हमारा एफ डैश एक्स जीरो से छोटा होगा, मतलब कि फंक्शन हमारा क्या होगा जी, डिक्रीजिंग। इसका आंसर कितना होगा, वन से सिक्स। ओके, चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन कर लें। यहाँ पर देख लीजिए, ये भी 2022 का ही क्वेश्चन है। अभी तक जितने भी क्वेश्चन किए 2022 का ही क्वेश्चन किए, ठीक है। क्या बोल रहा है, मैक्सिमम वैल्यू बोल रहा है, एक फंक्शन दिया है, ये फंक्शन दिया है और इसका मैक्सिमम वैल्यू, हाँ लेकिन x दिया हुआ है जीरो से पाई अपॉइंट टू के बीच में ही x होना चाहिए, ठीक है ना। अच्छा, तो मैक्सिमम वैल्यू, तो मैक्सिमम मिनिमम क्वेश्चन है, फिर वही हम क्या करते हैं, अब देखो ये टैन में और कॉट में है, तो क्या करो, इसको साइन कॉस में चेंज कर दो। साइन और कॉस में चेंज करोगे तो थोड़ा सा आसान हो जाता है, ठीक है। तो टैन होता है साइन एक्स अपॉन आपका कॉस एक्स और कॉट होता है आपका cos x upon sine x, ठीक है। तो इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो कितना हो जाएगा, नीचे LCM cos x into sine x, ये sine square plus cos square, फिर ये ऊपर चला जाएगा, तो हम डायरेक्ट लिख दे रहे हैं, आपका आ गया sine x into cos x और ये आपका हो गया कितना sine square x plus cos square x, ये कितना हो गया वन, तो आपका आ गया साइन एक्स इंटू हो गया आपका कॉस एक्स, ठीक है। अब ये sine x into cos x कितना के बराबर होता है, तो one upon two sine two x के बराबर। कहाँ से होता है, फॉर्मूला होता है साइन टू थीटा बराबर क्या होता है, two sine theta into cos theta होता है। यहाँ से तो टू को इधर करोगे तो ये आ जाएगा, तो यहाँ से आ गया, तो हम हमारा तो एक चीज़ यहाँ से हमारा आ गया, ठीक है, ठीक है, ये चलो देखो आ गया। अब क्या करेंगे, इसको हम डेरिवेटिव डिफ्रेंशिएट करेंगे, तो क्या हो जाएगा इसका डिफ्रेंशिएशन, तो देखो वन अपॉइंट टू हो गया, साइन का कितना होता है कॉस टू एक्स हो जाएगा, टू एक्स का एक्स से करेंगे तो टू, तो ये टू टू कैंसिल हो गया, तो आपका कितना आया डेरिवेटिव कॉस टू एक्स आया, आपका कितना आया कॉस टू एक्स। फिर मैक्सिमा मिनिमा के लिए क्या करते हैं, तो मैक्सिमा मिनिमा के लिए ए डेरिवेटिव हमारा जीरो के बराबर होता है, क्योंकि हमें वो क्रिटिकल पॉइंट निकालना है, ठीक है, या टर्निंग पॉइंट। तो एफ डैश मैंने cos two x equal to zero, तो यहाँ से टू एक्स बराबर कितना हो जाएगा, two n plus one pi upon two. अब बोलो कि सर ये कहाँ से लिख दिए, आप इलेवन में पढ़े हो, cos theta equal to zero, तो थीटा इक्वल टू कितना होता है, two n plus one pi upon two, मतलब कॉस थीटा जीरो, तो थीटा क्या होगा, odd multiple of pi upon two. तो यहाँ से थीटा यहाँ पर टू एक्स है तो ये हो गया, ओके। अब यहाँ से देखो x बराबर कितना हो गया, टू इधर करोगे तो टू एन प्लस वन और पाई अपॉन फोर। हाँ, एन हमारा क्या है यहाँ पर, एन हमारा इंटीजर है, तो x का वैल्यू जीरो से नाइन्टी डिग्री में कितना आएगा, तो एक ही आएगा, पाई अपॉन फोर आएगा, बस एक ही आया, ठीक है। तो अब हमें मैक्सिमा बना, मैक्सिमम वैल्यू बताना है, तो अब हमें ये चेक नहीं करना है कि ये हमारा मैक्सिमा होगा कि मिनिमा होगा, ये मैक्सिमा ही होगा क्योंकि दूसरा कोई पॉइंट मिल नहीं रहा है, ठीक है। अगर दूसरा कोई पॉइंट मिलता है, क्रिटिकल पॉइंट या टर्निंग पॉइंट या एक्सट्रीम वैल्यूज, तीनों का मतलब एक ही होता है, तो हम चेक करते हैं कि किस पॉइंट पर हमें मैक्सिमम मिलेगा, किस पॉइंट पर हमें मिनिमा मिलेगा। तो उसके लिए फिर से साइन रूल का यूज करके या डबल डिफ्रेंशिएट करके यूज करके कर सकते हैं। तो अब हम डायरेक्ट कर लेते हैं, ठीक है ना। अब इस पर एकदम मैक्सिमा ही मिलेगा, ठीक है। तो अब हमारा एफ ऑफ एक्स कितना है, एफ ऑफ एक्स हमारा one upon two sine two x है, तो f of pi upon four कितना हो जाएगा, वन अपॉन टू और sine two into pi upon four, तो ये कितना हो जाएगा, तो ये टू से कट गया, तो ये नाइन्टी डिग्री, तो साइन नाइन्टी का वैल्यू कितना होता है वन, तो ये हो जाएगा वन अपॉन टू। तो इसका आंसर क्या आया, one upon two. Okay, next करते हैं। ये देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, ये भी 2022 का ही क्वेश्चन है, ठीक है। तो क्वेश्चन में क्या बोल रहा है कि how many extreme values, extreme values का मतलब ये होता है क्रिटिकल पॉइंट, टर्निंग पॉइंट, मतलब लोकल मैक्सिमा लोकल मिनिमा, मतलब वो पॉइंट जिस पर ये मैक्सिमा हो सकता है या मिनिमा हो सकता है, एक्सट्रीम वैल्यूज़ का मतलब। डॉज ये हमारा क्या बोल रहा है, वेयर हमारा एक्स जीरो से पाई अपॉन टू में लाई करना चाहिए। तो चलिए, तो यहाँ पर हमारा फंक्शन दिया हुआ है ये, तो यहीं से स्टार्ट कर लेते हैं, यहाँ से ऐसे यहीं से स्टार्ट कर लेते हैं कि आपका एफ ऑफ एक्स क्या दिया हुआ है, तो आपका दिया है sine four x plus two x दिया है, मतलब इसको पहले हमें डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा। तो साइन फोर एक्स का कितना हो जाएगा कॉस फोर एक्स, और फिर फोर एक्स का कितना हो जाएगा तो फोर, और टू एक्स कितना हो गया टू। अब क्या करेंगे फॉर मैक्सिमा मिनिमा के लिए, तो आप जानते हैं, तो यहाँ पर लिख लेते हैं यहाँ पर एक बार, फॉर मैक्सिमा और मिनिमा क्या होता है, डेरिवेटिव को हम जीरो के बराबर करेंगे। तो यहाँ से four cos four x plus two equal to zero, तो यहाँ से कॉस फोर एक्स इसको तो माइनस टू फोर को इधर ले जाओगे तो ये डिवाइड में हो जाएगा, फिर ये कट जाएगा तो माइनस वन अपॉन टू, तो वन अपॉन टू।
तब देखो ये कॉस फोर एक्स हो गया, ये माइनस ये हो जाएगा कॉस कितना? वन अपॉन टू, तो कॉस सिक्सटी डिग्री मतलब कि कॉस सिक्सटी डिग्री बराबर वन अपॉन टू होता है, ठीक है ना। तो पाई अपॉन थ्री, ठीक है ना, पाई अपॉन थ्री। अब माइनस को प्लस करना है तो माइनस को प्लस करना है तो ये हो जाएगा कॉस कितना, pi minus pi upon three, तो pi minus pi upon three कितना हो जाएगा, टू पाई अपॉन थ्री। तो कॉस एक सौ बीस की वैल्यू कितनी होती है, minus one upon two. Direct भी आप कर लिख सकते हो, हमने ऐसे लिख समझा दिया आपको थोड़ा सा, ठीक है। तो यहाँ से हम cos two pi upon three कर सकते हैं। अब क्या जानते हैं एक चीज़, अब जानते हैं कि cos theta equal to cos alpha होता है तो theta equal to two n pi plus minus alpha होता है। यही इसी फार्मूला का यूज़ करेंगे यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, आप देखो ये हो जाएगा आपका फोर एक्स और ये हो जाएगा two n pi plus minus ये टू पाई अपॉन थ्री। तो एक्स बराबर क्या हो जाएगा, टू यहाँ से कट जाएगा I think, तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा n pi upon two plus minus pi upon six आएगा। अब एन हमारा क्या है, एन बिलोंग कर रहा है इंटीजर को, तो किस हमें क्या देखना है, अब एक्स इसी के बीच में देखना है। तो एक एन कहला एन इंटीजर है तो एन बराबर जीरो हो गए तो एक्स बराबर कितना आएगा, एक आ जाएगा प्लस पाई अपॉन सिक्स, ठीक है। और दूसरा क्या आ जाएगा, और दूसरा रखते हैं तो हमारा आ जाएगा कितना, एक एन बराबर वन रखते हैं, ठीक है। तो एन बराबर हम वन रखते हैं तो ये पाई अपॉन टू, ठीक है, और ये हो जाएगा प्लस में, तो प्लस में अगर रखेंगे तो पाई अपॉन सिक्स तो ये नाइन्टी डिग्री हो जाएगा जो नहीं होगा। माइनस में रखते हैं तो कितना आता है, माइनस में रखेंगे तो ये हो जाएगा सिक्स तो साठ, तीस डिग्री, मैंने पाई अपॉन थ्री आ जाएगा, पाई अपॉन सिक्स और पाई अपॉन थ्री। ये तो ये ये हमारा दो पॉइंट है जहाँ पर ये क्रिटिकल पॉइंट है, मतलब ये लोकल मैक्सिमम लोकल मिनिमा है। हमें ये नहीं चेक करना है, हमें बताना है। तो कितना हो गया टू, तो इसका आंसर होगा टू, मतलब एक्सट्रीम वैल्यूज हमारा दो मिलेगा। मतलब एक्सट्रीम वैल्यूज बोलो या क्रिटिकल पॉइंट बोलो या टर्निंग पॉइंट बोलो या लोकल मैक्सिमम या लोकल मिनिमा बोलो, बात एक ही होता है, ठीक है। चलिए तो इसका आंसर हो गया टू। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ये देखिए 2021 का क्वेश्चन है। बोल रहा है क्या कि आपका एक फंक्शन है f of x x square plus one in interval one और टू, वन के बराबर नहीं, टू के बराबर नहीं, क्योंकि ओपन इंटरवल है, ठीक है। तो हमें ये स्टेटमेंट बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट सही या गलत है। पहला स्टेटमेंट ये है कि maximum value of the function is five, मानी इस फंक्शन का मैक्सिमम वैल्यू फाइव है और मिनिमम वैल्यू कितना है, टू है। तो कौन सा स्टेटमेंट सही है? इसका मैक्सिमम मिनिमम, मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू निकालना है। इसका मतलब हम क्या करेंगे, इसको पहले डिफ्रेंशिएट करेंगे, तो एफ डैश एक्स निकालेंगे, तो कितना हो जाएगा आपका टू एक्स, कितना आया आपका टू एक्स। तो फॉर मैक्सिमा और मिनिमा के लिए हमें मालूम है, फॉर मैक्सिमा और मिनिमा के लिए हम क्या करते हैं, डिफ्रेंशिएशन को जीरो के बराबर करते हैं। तो two x equal to zero, तो एक्स बराबर कितना आया, जीरो आया। अब x बराबर जीरो जो है, जो इंटरवल दिया हुआ है वन और टू में लाई ही नहीं कर रहा है। हमें तो पता करना है किसमें, हमें पता करना है वन और टू में, और इस टू में एक्स इक्वल टू जीरो तो लाई ही नहीं कर रहा है, ठीक है ना। इसका मतलब कि हम नहीं बता सकते हैं x इक्वल टू ज़ीरो जो है वो इसमें नहीं बिलोंग कर रहा है, x इक्वल टू ज़ीरो जो है इसमें बिलोंग ही नहीं कर रहा है, ठीक है ना। x इक्वल टू ज़ीरो इस इंटरवल में ये बिलोंग नहीं कर रहा है। तो जब बिलोंग नहीं कर रहा है तो हम कैसे पता कर सकते हैं कि इसका मैक्सिमम, माने ये जो पॉइंट होगा ये हमारा मैक्सिमा होगा या मिनिमा होगा, पता ही नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा जी, ये हमारा यहाँ पर ऐसे हम लिख सकते हैं कि x equal to zero does not belong in interval one और टू। तो जब बिलोंग ही नहीं कर रहे हैं तो यहाँ पर हम मैक्सिमा मिनिमा निकाल ही नहीं सकते हैं। क्या करें, ये एक हमारा ये क्या होगा, इंक्रीजिंग फंक्शन होगा। ये कैसा फंक्शन है, इंक्रीजिंग फंक्शन। तो इंक्रीजिंग फंक्शन हुआ तो मैक्सिमा और मिनिमा हो ही नहीं सकता है। एक तरीका तो ये हो गया। दूसरा तरीका क्या है कि देखो ये एक्स स्क्वायर प्लस वन हमारा क्या है जी, इंक्रीजिंग फंक्शन है, ठीक है। ये आपका क्या है, इंक्रीजिंग फंक्शन, ठीक है, क्योंकि एफ डैश एक्स ये हमेशा जीरो से बड़ा होगा तो ये इंक्रीज करेगा, और इंक्रीजिंग फंक्शन जो होता है वो उसका मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू नहीं निकाल सकते हैं। तो इसका आंसर क्या होगा, D, neither A nor two, ऐसे भी और ऐसे भी, ओके, दोनों तरीका से समझा दिए आपको। नेक्स्ट करते हैं आपको। अब ये दिया हुआ आपका एक फंक्शन, मतलब ये दिया हुआ है और इसका हमें मैक्सिमम वैल्यू निकालना है। मैक्सिमम वैल्यू निकालना हो, किस इंटरवल में इंक्रीज कर रहा है, किस इंटरवल में डिक्रीज करना है, मिनिमम वैल्यू निकालना हो, समझिए कि वो मैक्सिमा मिनिमा का क्वेश्चन है, ठीक है। तो चलिए हम यहाँ से इसको एफ ऑफ एक्स ले लिए, कितना हुआ जी आपका sine two x into cos two x, इसको हम सिंप्लीफाई कर देते हैं तो ये कितना हो जाएगा, तो ये one upon two साइन टू टू एक्स हो जाएगा, मतलब आपका one upon two sine four x हुआ। ये कहाँ से आ गया, इस फार्मूला से, साइन टू थीटा वाला फार्मूला से, two sine theta into cos theta, two को इधर करोगे तो वन अपॉन टू, ये टू थीटा, थीटा यहाँ पर क्या है टू एक्स है तो इसलिए फोर हो गया। तो इस फार्मूला का यूज़ किया हमने, ठीक है। अब क्या करेंगे, इसको हमें डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा। अब डिफ्रेंशिएट किए तो ये वन अपॉन टू साइन का कितना हो गया कॉस फोर एक्स, और फिर फोर एक्स का कितना हो गया फोर, ठीक है। तो हाँ फोर एक्स का कितना हो गया आपका फोर, तो ये टू से कट गया, तो कितना आ गया टू कॉस फोर एक्स आ गया। और फिर मैक्सिमम मिनिमम के लिए क्या करते हैं, फॉर मैक्सिमा मिनिमा के लिए इसका डिफ्रेंशिएशन जीरो के बराबर करते हैं, मतलब टू कॉस फोर एक्स बराबर जीरो, तो यहाँ से हो गया cos four x equal to zero, तो four x equal to zero तो फोर एक्स कितना हो जाएगा पाई अपॉन टू हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से एक्स बराबर कितना आ जाएगा पाई अपॉन एट आ गया। यहाँ पर देखो, अब यहाँ पर ऐसे तो और भी होगा, और भी इंटरवल होंगे, क्योंकि यहाँ पर बताया नहीं है किस इंटरवल में कहाँ से कहाँ तक, तो एक्स के और भी एंगल होते हैं, और भी एंगल होंगे, लेकिन हम केवल जीरो से वन एट्टी में देख लिए, ठीक है ना, यहाँ से। अच्छा, तो एक चीज़ हमें देखो ध्यान से, x equal to pi upon eight, अगर फिर अब चेक करोगे कि ये हमारा x equal to pi upon eight पर हमें मिनिमम वैल्यू मिलेगा कि मैक्सिमम वैल्यू, तो यहाँ पर अभी तो एक ही वैल्यू आया है, तो यहाँ पर मैक्सिमम वैल्यू निकालना है तो ये मैक्सिमा ही मिलेगा, आप चेक करके देख सकते हो। फिर इसको डबल डिफ्रेंशिएट करो, अगर हम इसको डबल डिफ्रेंशिएट करेंगे तो कितना हो जाएगा, आ जाएगा टू, ये हो जाएगा माइनस साइन फोर एक्स और फिर फोर का तो ये एट हो गया। फिर यहाँ पर रखो, अब हम अगर हम x equal to pi upon eight में चेक करें ये डबल डिफ्रेंशिएशन तो हमारा निगेटिव आएगा, क्योंकि ये तो खुद ही माइनस है, तो ये निगेटिव आएगा। ये माइनस एट यहाँ पर फोर रखेंगे तो हो जाएगा साइन पाई अपॉन टू, तो ये आ जाएगा आपका minus eight less than zero, तो लेस देन जीरो हो गया मतलब कि मैक्सिमम मिला, x equal to pi upon eight पर क्या मिला मैक्सिमा। ये चेक करने की ज़रूरत भी नहीं है, डायरेक्ट भी आप कर सकते हो, ठीक है। तो ये तो हो गया, ये हमको समझा दिए आपको, आप यहाँ से डायरेक्ट शॉर्टकट कर सकते हो, ठीक है। तो हम यहाँ पर अब मैक्सिमम वैल्यू निकाल सकते हैं, इस पर हमें क्या मिला मैक्सिमा, तो मैक्सिमम वैल्यू क्या हो जाएगा, तो मैक्सिमम वैल्यू हमें ए है, तो एक चीज़ देखो मैक्सिमम वैल्यू हमें निकालना है, तो एफ ऑफ एक्स क्या है, इसको सिंप्लीफाई किए हैं तो one upon two sine four x आया है, ठीक है ना। और हमें चेक करना है किस पर, हमें चेक करना है पाई अपॉन एट पर, तो ये कितना होगा one upon two sine four into pi upon eight, तो पाई अपॉन टू, तो साइन पाई अपॉन टू का वैल्यू कितना होगा वन अपॉन टू माने वन, तो ये हो गया वन अपॉन टू, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा वन अपॉन टू। बहुत सिंपल क्वेश्चन है। नेक्स्ट करते हैं, देखो ये आया। एक ही क्वेश्चन को थोड़ा सा आपको घुमा फिरा करेगा। यहाँ पर क्या है, अब x plus Y का वैल्यू दिया हुआ है और ये p मतलब product product x into y है, तो इसकी मैक्सिमम वैल्यू निकालना है किसका, p का। इस तरह का क्वेश्चन किए थे, उसमें प्रोडक्ट की वैल्यू दी थी, सम का मिनिमम वैल्यू निकालना है, इसमें सम दिया हुआ है, प्रोडक्ट का मैक्सिमम वैल्यू निकालना है, ठीक है। तो सिंपल सी बात है कि हम क्या करेंगे, यहाँ से देखो हम x plus y equal to twenty है तो y बराबर क्या लिख दिए, ट्वेंटी माइनस एक्स, ठीक है। आपका p यही तो हमारा मेन है, इसी को ना मैक्सिमा मिनिमा निकालना है, इसी का मैक्सिमम निकालना है। अब यहाँ पर दो वेरिएबल है तो y को x में कर दो या x को y में कर दो, तो हम y को x में कर देते हैं। तो ये x हो गया, ट्वेंटी माइनस एक्स हो गया, तो ये सॉल्व किए तो twenty x minus x square. अब हमारा ये प्रोडक्ट x का फंक्शन आ गया, किसका हो गया जी, x का। अब इसको हम क्या करेंगे, डिफ्रेंशिएट किससे करेंगे, x के रिस्पेक्ट में, डैश मतलब डिफ्रेंशिएशन। तो कितना हो गया ये ट्वेंटी और ये हो गया टू एक्स। अब क्या करेंगे, अब फॉर मैक्सिमा मिनिमा के लिए आपको मालूम है, फॉर मैक्सिमा मिनिमा के लिए क्या किया जाता है, मैक्सिमा मिनिमा के लिए हमारा जो डेरिवेटिव है उसको जीरो के बराबर करेंगे और हम वो x का वैल्यू निकालेंगे जहाँ पर या तो वो मैक्सिमा मिले या तो वो मिनिमा मिले, मतलब कि वो क्रिटिकल पॉइंट, वो टर्निंग पॉइंट निकालेंगे। तो ये हुआ twenty minus two x equal to zero, इसको सॉल्व करोगे तो कितना आ जाएगा, x equal to आ गया टेन। तो यहाँ पर केवल x इक्वल टू टेन पर ही हमें एक क्रिटिकल पॉइंट मिला, मतलब टर्निंग पॉइंट मिला, जहाँ पर ये मैक्सिमम हो सकता है या मिनिमम हो सकता है, ठीक है। एक ही पॉइंट मिला और हमें मैक्सिमम वैल्यू पूछ रहा है तो ये मैक्सिमा ही होगा। अगर आपको चेक करना है तो चेक कर लो, फिर इसको डबल डिफ्रेंशिएट करो। अब देखो ये डबल डिफ्रेंशिएट जैसे करेंगे तो ये माइनस टू आया, अब माइनस टू आया, अब x equal to ten पर चेक करो, x equal to ten पर पी डबल एक्स कितना हो जाएगा, माइनस टू ही आएगा, जो जीरो छोड़ा, मतलब इस पर ये क्या मिला, मैक्सिमा, क्या मिला, maxima, x equal to ten पर मैक्सिमा। अब ये चेक करने की ज़रूरत भी नहीं है, अगर एक पॉइंट मिले तो उसको चेक करने की ज़रूरत नहीं है। जो आपके क्वेश्चन में बोल रहा है कि मैक्सिमा है वो वैल्यू रख दो फंक्शन में, वो आ जाएगा आंसर, ये डायरेक्ट शॉर्टकट, ठीक है। तो अब वैल्यू निकाल लो, एक्स तो आ गया हमारा, तो आपका प्रोडक्ट कितना है जी, प्रोडक्ट है twenty x minus x square, यही है ना, या ये है x at twenty minus x, तो ये टेन हो गया और ट्वेंटी माइनस टेन, तो टेन इंटू टेन तो आपका हंड्रेड। तो ये मैक्सिमम प्रोडक्ट हमारा, मैक्सिमम वैल्यू प्रोडक्ट का, तो कितना हो गया आंसर हंड्रेड। ओके, नेक्स्ट कर लेते हैं।
अब देखिए ये आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्या बोल रहा है कि हमारा radius of a circle increase कर रहा है, एक सर्कल का रेडियस इंक्रीज कर रहा है किस रेट से, 0.7 सेंटीमीटर पर सेकेंड से, मतलब D R upon D T दिया हुआ है, कितना है 0.7। अब हमें बताना है जब उसका रेडियस इंक्रीज करेगा तो सिंपल सी बात है उसका सर्कमफ्रेंस भी इंक्रीज करेगा, तो किस रेट से इंक्रीज कर रहा है, तो सर्कमफ्रेंस ऑफ ए सर्कल होता है टू पाई are. तो हमें बताना है, तो हम इसको टाइम, टाइम के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर दिए, तो ये टू पाई बार हो गया कांस्टेंट, ये D R upon D T value रख देंगे, तो ये हो गया टू पाई का वैल्यू अब रख दो और ये हो गया जीरो पॉइंट सेवन, ठीक है, ये, ये कट गया तो कितना आ गया four point four centimetre per second, option number हो गया। ओके, ये देख लो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन। इस क्वेश्चन में क्या बोल रहा है कि ये हमारा एक फंक्शन दिया है f of x equal to sine x और स्टेटमेंट दिया है। अब बताना है कि एफ ऑफ एक्स जो है इस इंटरवल में इंक्रीज कर रहा है और ये फंक्शन मतलब साइन एक्स इस इंटरवल में डिक्रीज कर रहा है, मतलब बताना नहीं, ये दिया हुआ स्टेटमेंट, तो बताना है कि इन दोनों स्टेटमेंट में कौन सही होगा कौन गलत हो गया, दोनों सही है। अब देखो ये साइन एक्स है और कुछ नहीं दिया, तब इसको डिफ्रेंशिएट मत करना, फिर जीरो के बराबर मत करना, इस तरह से मत करना। साइन का हम ग्राफ जानते हैं, तो साइन थीटा का मतलब साइन एक्स का ग्राफ हम जानते हैं। साइन एक्स का ग्राफ कैसे होता है जी, ये देखिए, तो हमारा साइन एक्स का ग्राफ जो होता है हमें इस पॉजिटिव में देखना है तो इस तरह से आपका होगा, एक मिनट, ये देखिए इस तरह से ऐसे निगेटिव में भी जाता है, ठीक है। तो ये जीरो से पाई और five pi upon three pi इसके बीच में देखना है, तो ये आपका हो गया जीरो, ये आपका होता है क्या, ये हमारा एंगल होता है थीटा हो जाएगा, मतलब ये एक्स हो गया तो ये आपका हो गया वाई बराबर कितना साइन एक्स, तो ये जीरो रेडियन में, तो ये हो गया कितना पाई अपॉन टू, ये हो गया आपका पाई, ये आपका कितना हो गया थ्री पाई अपॉन टू, ये आपका हो गया टू पाई, और ये आपका कितना हो गया फाइव पाई अपॉन टू, और ये हो गया थ्री पाई। ये वैल्यू हम मालूम है कि वन होता है और ये वैल्यू हमें माइनस माइनस वन। तो यहाँ पर तो ग्राफ ही है, तो देखो जीरो से पाई, ये आपका जीरो है, ये आपका देखिए जीरो है और ये आपका पाई है। तो जीरो से पाई में क्या इंक्रीज कर रहा है, नहीं। कैसे, जीरो से यहाँ देखो जीरो से टू पाई के बीच में इंक्रीज कर रहा है और फिर पाई से सॉरी टू जीरो से पाई अपॉन टू मतलब जीरो से नाइन्टी डिग्री, जीरो से ये देखिए जीरो से पाई अपॉन टू में इंक्रीज कर रहा है और पाई अपॉन टू में से पाई में क्या कर रहा है, डिक्रीज कर रहा है। मतलब इस इंटरवल में ये क्या कर रहा है, ये इंक्रीज भी कर रहा है और डिक्रीज भी कर रहा है।
क्या कर रहा है, इंक्रीज भी कर रहा है और डिक्रीज। तो ना ही ये इंक्रीज कर रहा है ना ही डिक्रीज कर रहा है, ठीक है, क्योंकि दोनों कर रहा है ये। अच्छा, इसका मतलब कि ये स्टेटमेंट आपका गलत हो गया। ये स्टेटमेंट क्या हो गया, गलत हो गया। क्यों? क्योंकि जीरो से पाई अपॉन टू में इंक्रीज कर रहा है और पाई अपॉन टू से पाई में डिक्रीज कर रहा है, ठीक है ना। तो जीरो से पाई अपॉन टू में क्या कर रहा है, ना इंक्रीज कर रहा है ना डिक्रीज कर रहा है। अच्छा, तो ये स्टेटमेंट। दूसरा क्या कर रहा है, pi five pi upon two से three pi, five pi upon two से ये आपका इंटरवल, तो क्या डिक्रीज कर रहा है, हाँ ये आपका सही है, इसमें डिक्रीज कर रहा है, ये सही है। तो इसका आंसर क्या होगा, बी, ओनली टू। ओके।